एक मंच जहां मिलती है मैट को जानका लिया सवाल हो और जवाब गूद एक मंच जहां होते हैं हसी और ठहा के एक मंच जहां होती हैं सर्चाएं दूसरी वाली आपको नहीं समर्पित करूँ नहीं कीजी आप पहले सुन लीदिये उसके बाद कहिएगा आपको चाहिए समर्पित के नहीं चाहिए एक मंच जहां मिलेगा लोगती संगीत और इन सब के बीच एक ऐसा मंच जहां मिलता है सब कुछ लॉग आन कीजिए www.radioran.com और जुड जाये हमारे साथ Hello dostos, are you looking for positivity and inclusivism in life? Then don't worry, this brand new show called Inspirational Wings is just and just for use. So guys, to enjoy this beautiful ride video on RJ Devia, don't forget to tune us every Thursday 9 to 10 only on Radio Udaan. आप सुन रहें इंस्पिरेशनल विंग्स आरजे दिप्या के साथ गुड इवनिंग नमस्ते एंड सच्छियकाल मैं हूँ आपकी होसने दोस आरजे दिव्या और आप सुन रहे हैं इंस्पिरेशनल विंग्स ओनली ओन रेडियो उडान फ्रेंज गेट रेडी फोर अन इंस्पिरेशनल राइट विद्यो ओन आरजे दिव्या फोर नेक्स्ट वन आर चलिये दोस्तों फिर स्टार्ट करते हैं इस इंस्पिरेशनल राइट को एक प्यारी सी छोटी सी स्टोरी से जाली आरजेशनल ची सी ल्यारी स्टोरी स्टोरी आर शफिर सब्सांटी आर fine today before you think of saying an unkind word think of someone who can't speak before you complain about the taste of your food, think of someone who has nothing to eat. Before you complain about your husband or wife, think of someone who is crying out to God for a companion. Today, before you complain about life, think of someone who went too early to heaven. Before you complain about your children, think of someone who desires children, but they are barren. Before you argue about your dirty house, someone didn't clean or sweep, think of the people who are living in the streets. Friends, before whining thinking about the distance you drive, think of someone who walks the same distance with their feet. And when you are tired and complain about your job, think of the unemployed who wished they had to do your job. But, before you think of pointing the finger or condemning others or another, remember that not one of us are without any sin. And we all answer to one maker. and when depressing thoughts seem to get you down, put a smile on your face and thank God, you are alive and still around. So, friends, life is a gift, live it, enjoy it, celebrate it and fulfill it. So, ये थी एक प्यारी सी inspiring story. Life is a gift. तो चलिए, next segment में जाने से पहले ले ले लेते हैं एक छोटी सी musical break. See you after this musical break. Happy listening. कर दो प्यारी सी पल पल खेलती है जिन्दगी, उम्र ढलता छोडाई जिन्दगी, पल पल खेलती है जिन्दगी, उम्र ढलता छोडाई जिन्दगी, थोड़ा सबच पल पल खेलती है जिन्दगी, थोड़ी जवादी, आगिरी के मन मोर नहीं कहानी, पल खेलती है जिन्दगी, थोड़ी सितन चल, थोड़ी सयारी, मंदल पे दर्यादी, जिन्दगी, उम्र ढलता छोडाई जिन्दगी, पल पल खेलती है जिन्दगी, उम्र ढलता छोडाई जिन्दगी, दिल जवा है दड़कर आज भी खुन खुनाती है दिल जवा है दड़कर आज भी खुन खुन खुनाती है बंदिशे अब खुईशों से बच्चके निकल जाती है थोड़ी सिसाधी थोड़ी रंकी है तोरी सजी, तोरी सजी, बुल जी सी पहली जंदगी, उम्र ढलता छोड़ा जंदगी, पल-पल खेलती है जंदगी, उम्र ढलता छोड़ा जंदगी, अपनों को खोकर भी अपने मिले, खोए ठिकाने कदर पे मिले, पहचा पुरानी उमीदों से है, जीने क्यों ही महाने मिले, तोरी सी सच्च है, तोरी सी जूती, तोरी सी जंदगी है, तोरी सी रूजी, यार मो की है जारी जंदगी, उम्र ढलता छोड़ा जंदगी, पल पल खेलती है जंदगी, उम्र ढलता छोड़ा जंदगी, मुराहों से दो सती, अमंजिलों का कोई डर, तास्त मागे जंदगी, जिन दास्त है ये सफर, तोरी मचल की, तोरी समर की, तोरी सी जारे जंदगी, पुरी अपिसल की, हसती खिल खिलाती जंदगी, उम्र ढलता छोड़ा जंदगी, जिन दो खिले जड़ी, तोरी जंदगी, जिन दो खिले जड़ा जंदगी, और चंद अलफाजों के मोती बस यही अंजुमन यही है जिन्दगी अंजुमन यानि मैफिल नैफिल यानि बज़ जिहा दोस्तो ऐसी ही एक मैफिल का ऐसी ही एक बज़न का आगाज होने जा रहा है जिसमें होंगे चंद अलफाज चंद गजबें और चंद बेजबान एहसास आप मुझे यानि आप जे रवी को सुन सकते हैं आपके अपने प्रोग्राम अंजुमन में हर मंगलवार रात 10-11 सिर्फ और सिर्फ रेडियो उडान पर तो सुनना ना बोलिएगा आपका अपना प्रोग्राम अंजुमन आप सुनरें इंस्पिरेशनल ग्रिंस आज ये दिप्या के साथ चलिए एक वाफिस से आपका स्वागत है इंस्पिरेशनल ग्रिंस में तो दोस्तों इन दिस सेग्मेंट आपका अपना प्रोग्राम अंजुमन ओस्तों हम सभी रएं कि कुमिंग अप ऐस्ट माच is दा इंटर्ने anno जोब य। य। यॐ, य॥ी दूस्तों दोस्तों ओस्तों डी आपका अपर सैलिबरेटिं वीमन फ़ूं नावि आफिसम्रॉं सवेंट्स अउफौड्स जिहां, in this feature, we talk about 10 women who have risen above their genders and carved a niche for themselves. तो चलिए बात करते हैं, इन 10 women के बारे में. प्रस्ट अज़र में. प्रस्ट अज दूआ, जिश अज़र में. अज़र आप में. बात कर्णा ज़र अज़र में. says quite a good deal about Chanda Kocha. At a time when there were very few women CEOs around, Kocha took the banking world by storm when she came to head ICICI Bank. Next woman is Kiran Beti Age 64 India's first women IPS officer Kiran Beti has been known for her hard position on social justice. She was a front runner in the recent India against corruption movement. She had never showed any sign of bowing down to political pressure in spite of her fear share of controversies. Vidya Balan Vidya Balan Age 35 It would be a glitch to say that Vidya Balan inspires us because she challenged industry norms. Our inspiration stems from her inborn ability to believe in herself in spite of all the odds that have come come her way. She has never succumbed to the pressure from the media either and her low key and very simple wedding to Siddharth Roy Kapoor stands testimony to the fact. coming up next is Nirupamar Rao age 53 she was the first woman full term foreign secretary in India's history handed with the uphill task of transforming Indo-US ties she has become the channel through which all major agreements between the two countries flow. Apart from this she was also the first female spokesperson of the Ministry of External Affairs. coming up next is Barkadat age 41 Barkadat's journalistic achievements are quite well known to everyone and rightly so while her reportage of the Kargil war brought her a lot of criticisms it surely took superman courage and a lot of will strong will on her part to be in the middle of a war. The fact that most aspiring journalists look up to her as a role model speaks much much about her success. Now comes Arundhati Roy age 51 India's controversy child never took up the task of writing another novel despite having been celebrated for her first because she of her focus on human rights in India she was one of the very few Indian women listed in Forbes list of 30 inspiring women Jihaan dosto Arundhati Roy is amongst the very few women listed in Forbes list of 30 inspiring women next next comes Kiran Rao age 39 not too much was known about her when she became wife to one of the most well known names in the Hindi film industry Amir Khan she even drew flag from different quarters for being the other women in spite of all this Kiran Rao has held her own ground and established herself in the industry purely on the basis of her marriage coming up next is Chitra Ramakrishna age 47 the shy looking Chitra Ramakrishna is all set to head one of the world's biggest securities exchange boards national stock exchange NSE Ramakrishna a charted accountant ensured that NSE became a transparent market ecosystem reaching out to thousands of locations in the country also under her leadership NSE recorded a profit of rupees 860 crore in the year 2011 next is Mary Com age 30 recently awarded the third highest civilian award the Padma Bhushan Mary Com has been forced to reckon with in Indian sports in a country where not too many women are encouraged to take up sports Mary Com is a shining example of how much women can achieve despite being a mother she followed her passion for boxing and has today inspired thousands of young young girls to shape out their own success stories now comes Krithika ready age 41 for the uninitiated Krithika is the India head for Facebook after Facebook set base in India the user base for social network went up to over 40 million from a mere 8 million people in less than 2 years she along with her team took up community initiatives touching the lives of millions of students and also got Facebook to support NGOs like Olympic Gold Quest which groomed Olympic as so friends these were the 10 women who have risen above their genders and curved niche for themselves so dosto abhi next segment mein milte hain aur usse paale mein sabhi women ko wish kana chaoongi a very happy international women day in advance now let us take a musical break and we'll see you after this atli batli break we'll next go the next we'll see रुक रुक के कहते हैं जुक जुक के रहते हैं रुक रुक के कहते हैं जुक जुक के रहते हैं दिल का मिज़ाज इश्क याँ दिल का मिज़ाज इश्क याँ तनहा है लोगों में लोगों में तनहाई दिल का मिज़ाज इश्क याँ दिल का मिज़ाज इश्क याँ चोटें भी खाए और गुंगुनाए ऐसा ही था ये ऐसा ही है ये मस्ती में रहता है मस्ता ना साधाई दिल का मिज़ाज इश्क याँ अर दिल का मिज़ाज इश्क याँ अर दिल का मिज़ाज इश्क याँ शर्मीला शर्मीला परदे में रहता है दर्दों के छोंके भी चुपके से सहता है निकलता नहीं है गली से कभी निकल जाए तो दिल भटक जाता है अरे बच्चा है आखिर बैख जाता है खाबों में रहता है बच्पन से हर जावी दिल का मिज़ाज इश्क याँ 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 गुसे में बल खाना गैरों से जल जाना मुश्किल में आये तो वादों से टल जाना उलजने की इसको युँ आदत नहीं मगर बेवावारी शरापत नहीं ये ज़त पाती होके छल जाता है इश्क में होती है थोड़ी सी गर्माई दिल का मिज़ाज इश्क याँ अरे दिल का मिज़ाज इश्क याँ रुक रुक के इश्क याँ जुक जुक के इश्क याँ रुक रुक के पहते हैं जुक जुक यह रहते हैं ए कि ए कि ए कि ए किया यू ए ए कि ए ए अगर आप चाहते हैं आपके दोस्त आपके धरवाले आपको पसंद करें आपसे खुश रहें आपकी परशंसा करें तो आए हमारे साथ रेडियो उडान के कारेक्रम जायकेदार बाते में इस कारेक्रम में हम आपसे करेंगे कुछ ऐसी बाते में जिससे कि आपका जीवन बने आसान और आप रहें ह हमेशा सेहत मन तो दोस्तों इंतजार किस वाद का सुनिए हमारा कार्यकरम जाइकेदार बाति ये कार्यकरम आप सुन सकते हैं हर शुक्रवाद रात आख बजे तो सुनना ना भूलेगा हमारा कार्यकरम जाइकेदार बाति आप सुनरे इंस्टिरेशनल विंस आज़े भिप्या के साथ दॉस्टो नओ लेट सेक अनदर तोरी इस सम्टम्स ओर ग्रेतिस विकने तोरी स्टैंथ सम्टम्स ओर ग्रेतिस्ट विकने बिकों आप स्टैंथ ते तेक चिए लिए लग खिर इस तन ये ओल बॉट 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 लट रवी बॉट जथा झाथ एल लग आप वे अश्ट से लॉट आंटर बॉट अशय का अर्चित कर शीचेश the boy began his lessons judo lessons with an old japanese teacher the boy was doing pretty well but he couldn't understand that why after the practice of three months he was given only the one move by his teacher he gathered courage and asked his teacher why he has been given only one move even after so long he asked master master shouldn't i be given more moves the master replied well boy this is the only move you need to learn believe me this move is going to help you throughout not quite understanding but the boy believed in his teacher and continued his constant practice and hard work several months later the master took the boy to his very first tournament the boy there easily won first and second match the third one the third match was quite difficult it was quite daring in this match the opponent got really charged up and was getting angry this made the boy really skillful and he used the only move the only needed move and won the third match as well the boy was quite surprised that how this one move was getting him through all these matches however he entered into finals so what happened in finals well though so i will reveal the real suspense after this musical break stay tuned and keep listening so i i i i i i माँ ओ माँ जब चोट कभी मेरे लग जाती थी तो आख तेरी भी तो भर आती थी एक छोटी सी भूख से तेरी सभी दर्द मेरे होते थे गुम आज भी कोई जोट लगेता राती हो राती हो आज भी मेरे लगेता राती हो दाती हो राती हो राती हो आज मेरे लगेता राती हो तेरी बातों में अपनी हर एक मैं उल्जन का हलपा लेता था तेरे हातों की रोटी अक्सर ही भूख से ज्यादा खा लेता था तेरी बातों में अपनी हर एक मैं उल्जन का हलपा लेता था तेरे हातों की रोटी अक्सर ही भूख से ज्यादा खा लेता था तेरा हिस्का गए तेरा किस्का गए जो सब को तरा तूरो तूरो आज भी मेरी बात चले तो यादा खा थी हो यादा खी हो कुम आती मेरी अंक्वरे तो यादा खा थी हो यादा खा थी हो मेरी बात चले तो मेरी माँ, मेरी माँ कोने को था में, तेरे आचल के, बेफिक्रा मैं सुझाता था मेरे दिल में क्या है तेरे दिना माँ, कोई संजा ही ना पाता था जो हो संग तो ना, जो हो जग तो ना, यार इतना तरना ये हो तूँ आच भी कोई साथ अगे तो ना, यार इतना तो ना, यार इतना तो अ मेरिमा, मेरिमा मेरिमा, मेरिमा, मेरिमा मेरिमा, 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 मेरिमा मेरे यानि अमिद भट के साथ, हर शुक्रवार रात नौ से दस और शनिवार, शान चार से पाँच, आपके अपने ओन्लाइन रेडियो स्टेशन, रेडियो रान पर एक मुलाकाँ. पाँच, एक मुलाकाँ. आप सुन्रे इंसिरेशनल विंग्स आजिए धेप्याटे साथ तो दूस्तों, इन अवर लास सेग्मेंट, वी वे टॉकिंग अबाउट स्टोरी, दे टाइटल अप स्टोरी वास, सम्ताइम्स अवर लाजेस्ट वीकनेस कैन बिकम अवर लाजेस्ट स्ट्रेंथ, अब तक हमने बात की की एक दस साल के बच्चे ने जूटो सीखने का निर्न लिया, जबकि वो अपनी लेफ्ट आम, लेफ्ट बाज्यू हो चुका था एक कार एक्सिडेंट में, उसने एक जैपनीज एक्सपीरियंस्ट मास्टर से क्लासिस लेनी शुरू की, कुछ महीनों बात उसने अपने मास्टर को कहा, कि मास्टर आप इतनी महनत के बाद भी मु यह जो एक स्टेप है, एक मूव है, यह तुम्हारे लिए काफी है, बच्चे ने अपना विश्वास मास्टर में बनाया रख्या, और महनत की, कुछ समय बात, मास्टर बॉई को टूर्नमेंट में ले गए, जहां पर फस्ट और सेकिंड मैच बड़े इसली बच्चे ने ज इश्किल था, बच्चे ने अपनी सूजबूच से और अपनी मूव पे बहतरीन पकड़ के कारण खतनाक ओपोनेंट को भी हरा दिया, फाइनली वो फाइनल्स में पहुँच गया, तो अब आगे जानते हैं कि आगे फाइनल्स में क्या हुआ This time in finals boy's opponent was much more experienced huge and strong. For a second it came up that the boy was not a match for his opponent. the referee concerned and tried to stop the match just then the master the master of boy intervened he asked the referee to let the match on and that the boy would make it through after soon the match started his opponent made a great mistake his guard slipped and fell down the boy took the advantage and tried his best to nail him down he with his only move tried his best and pinned the huge opponent down and finally he won the crucial and daring match he became the winner of tournament the champion while returning from match the boy and the master were discussing about each and every move suddenly the boy gathered courage and asked his master that how the only one one move made it possible for him to won all the matches well he again asked him how just one move made me won all the matches the master replied that you won the matches just for two reasons first you almost practiced and mastered the most difficult move of judo secondly the only defense for the move you know is by holding the left arm the opponent can overpower you in such a situation only by grabbing your left arm so here we saw the boy's biggest weakness became his biggest strength so dosto kabhi bhi apne apko kamzor na samjheye aur try always your best and have belief in in god in your guru and in yourself so let us move further to our last segment keep listening and now we are going to take another musical break see you after this break happy listening happy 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 सची के सचाए बैटी सादिंदे गुलाए बैटी कहां दूँआ अंजाना आले आने दिजलाए दिजलाए ना गरिया पे आया परवाना कान साकन है बर माएरे हमरी अचारिया पे आजारे सबरिया देखा देखी तैनिक हुर जाए है हमरी अचारिया पे आजारे सबरिया देखा देखी तैनिक हुर जाए हमरी अचारिया पे किवरया से लग के पिया करेजना सचांगी बहत काड़ी फेके पिया उडावे जहांगी के बढ़िया से लगके पिया करे जासा काँ की बहत काड़ी फेके पिया उड़ावे जगाँ की सब्सक्राम देवे जासा की आजा गिलारी खिलाई दू किमामी लाली पे लाली तलिक हो जाए आजा गिलारी खिलाई दू किमामी लाली पे लाली तलिक हो जाए जो मुदिया तरिया पे पड़ोसन के घर वाजे हो जाए भजे हो जाए जाए हना सबरियां सासन सपुली मुडी काटे जहरियां जहरी नजरियां का जा तरियां पे पिला दू अंगूरी जो जा जो डिक तनिक हुज आए हूँ का जा तरियां पे पिला दू अंगूरी जूरा जो जो डिक तनिक हुज आए हूँ हमरी अचानियां पे खा़ा दे सबरियां जहरें कितनिक हुज आए हमरी अचाRIयां पे काज़े लगाए बैठी चुटी लागुहाए बैठी काहा गुमुगुहाई जा नाम कौन कासान है बाड़ माए रे स्क्काचच अच्छ भाड़ अनाम कि सिर्फिटक्ष नाम चुट भाड़ माणिक माहा गुमुप। यह फुमुटी छिए। सुट्विट काचच अचुट अच्छ कर दो इसकि कि वीयरोद इसांट पिर्फी लगए उंड ही लिए झाल भुड़ी व सेथी हम पिर्फीज एसांट। झाल प्रिफीज़ वर झाल झौचँ हो जाति है, विजिए लिए नीज भी लिए लगशी कि इन फिर थे पॉड़ वगशनीज सांट। अजो भारत हो दुद्धान चाहिए थाउन राते है न्यात के लिद्धा सब्सक्राइं भारत रुट को लिदा धीयान जी था पाती है य गो प्राहख भुझाग करताय करते है करती है होwarIR जर है प्रस्टब्रों टैस्त वीस्टबरा है सब्सक्राइब ए जुबराइब नंडग उडर्डों हुड हो पूरक mai a room without a book is a concrete desert, a person without a book is a cognisant dead carcass. Here comes Radio Hodoor with a brand new show to help you to find your soul on every Tuesday 9 to 10 PM, a look into a book. With me, Balamagенным Ren, A Look into a Book, An Excavation for Eternal Mirrors आपसन दिशिशन विंस आपसन प्राइब। So, दोस्तो, this was our episode for today. एक वाइज जल्दी से देख लेते हैं, आज हमने क्या-क्या जाना. In our very first segment, we talked about a story titled, Life is a Gift. In our second segment, we talked about women. जी हाँ, दोस्तो, हम सभी जानते हैं कि 8th March को International Women's Day celebrate किया जाता है. तो इसी बारे में, इस segment में मैंने बात की about 10 women who have risen above their genders and carved a niche for themselves. In our next segment, we talked about another story. Story about, Sometimes our greatest weakness can become our greatest strength. और हमारे fourth segment में, हमने same story, Sometimes our greatest weakness becomes our greatest strength को resume किया. तो इसी तरह, हमारा ये episode खतम होता है, और मुझे अमिशा की तरह उमीद है कि आपको ये show पसंद आया होगा. इससे पहले कि मैं आपको goodbye कहूँ, एक फ़र मैं आपको यार दिलाना चाहती हूँ कि पर आपको कि आपको आपको किया है. रेडियो उरान के नाम से ये पेज है और जी हां दोस्तों, if you have any positive, negative feedbacks, views or the points or ideas to how to make this show more worth it, more better, please don't forget to mail me. my email id is divya at radio uran.com divya that is d-i-v-y-a at the rate of radio uran.com so दोस्तों, coming up next is jokes with jokers, stay tuned और मैं आपको मिलूंगी next Thursday 9 to 10 only on radio uran, till then take care of yourself, keep inspiring and keep living. listening radio uran, तो चलिए अभी last musical break लेते हैं और फिर मिलेंगे next week Thursday को, take care friends, good luck. प्यार के लिए ही दमिया बनी है त्यार का मिलाए ना लगु पति रहगा बनाजा रखुपती राघब ना जारा MOONSTOP पले आज की पले CLELEPRIATION सेरे रघुपती राघब ना जारा MOONSTOP पले आज की पले CLEPRIATION सेरे रगुपती रागव राजा क्या दात है, क्या पात है मेरी जिन्दगी मेरे साथ है ना चैन है, ना होश है हर आरदू मदधोश है मां की दुआ जो खभी देरे देरे लाप देरे जाने कम परना उसे पूरी की है रब देरे तरसे दरों में शक्रिया रगुपती रागव रगुपती रागव रगुपती रागव राजारा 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 बाल बाल सकते हैं रंगों से भी रंगी नहें ये पर बड़ा लंगी नहें फिर ये समा ना आएगा फिर ये निशा नचाएगा रहना भी खाबों के चरालों से सजी है मेरे खायालों में भी तूम नची है तो बेकर हुए है रपनो रहना आएगा रहना आएगा रहना आएगा हाना आए हाना आएगा रहना तरकुन दिरागा जो तरकुन दिरागा जो तरकुन दिरागा